बोलो श्री सतगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की। महमत कहे ए मोमिनो, ये छोड़िए नहीं एकदम। अब कहूँ अंदर अरस की, जो दिए निशान खसम, जो दिए निशान खसम। दसों भोम लिखी है भोम पहली, बड़ा चौक शोभा लेत है, बड़े दरवाजे अंदर, बड़ी बैठक इत गिरोह की, आगों रसोई के मंदिर, आगों रसोई के मंदिर, बड़ा चौक शोभा लेत है। अक्षरातीत धाम धनी श्री राज्य के असीम अनुकंपा के द्वारा तारतम सागर दिव्य वाणी अंतर्गत परिक्रमा ग्रंथ के ऊपर हम चिंतन करते आ रहे हैं। तो परिक्रमा ग्रंथ में अब तक तीसवीं प्रकरण तक के चौपाइयों को चिंतन किया, अध्ययन किया। अब अभी के इस सत्र में हम प्रारंभ करने जा रहे हैं इकतीसवीं प्रकरण। तो यह इकतीसवीं प्रकरण में महामती प्राणनाथ जी रंगमहल के दसों भौम की शोभा यहाँ चिंतन कराने जा रहे हैं। जैसे कि तीसवां प्रकरण के अंतिम चौपाई में कहा कि अब तक ये जो कुछ भी शोभा वर्णन किया, पूरा 25 पक्ष परमधाम रंगमहल के बाहर तरफ चांदनी चौक से लेकर के बड़ी रांग तक, फिर वापस चांदनी चौक तक, ये सारा जो भी वर्णन किया इसको एक दम के लिए भी मत छोड़िए। और कहते हैं अब कहूँ अंदर अरस की, अब अरस यानी कि रंगमहल के अंदर की शोभा मैं कहने जा रहा हूँ। जो दिए निशान खसम, खसम स्वरूप सदगुरु महाराज ने जो निशानी दिया उसके आधार पर मैं अरस के अंदर की शोभा बताने जा रहा हूँ। इस तरह से कहा। तो ये इकतीसवीं प्रकरण में दसों भौम लिखी है करके दसों भौम की शोभा को प्रारंभ कर रहे हैं। तो प्रथम चौपाई से हम प्रारंभ करते हैं, तो चौपाई को देखें। बड़ा चौक शोभा लेत है, बड़े दरवाजे अंदर, बड़ी बैठक इत गिरोह की, आगो रसोई के मंदर। तो इस तरह से रंगमहल की प्रथम भौम जो दरवाजा से अंदर प्रवेश करके 28 स्तंभ का चौक, फिर वहाँ से अंदर रसोई का चौक, यहाँ से विषय प्रसंग को प्रारंभ कर रहे हैं। जैसे रंगमहल की शोभा देखें, वैसे तो ये पहले भी वर्णन होके आया है, जैसे कि जमीन से भौम भर ऊंचा चबूतरा, जिसका 2000 मंदिर का लंबा चौड़ा, 6000 मंदिर का गिर्द है, जिसमें फिरते 201 पहल है। पूर्व दिशा में दरवाजा का पहल 10 मंदिर का, उसके दाएं बाएं का एक एक दो पहल 25-25 मंदिर का, बाकी संपूर्ण पहल 30-30 मंदिर का। प्रत्येक पहल के संधि में गुर्ज आने से 201 पहल में 201 गुर्ज है। तो ये 30वें प्रकरण में ही रंगमहल की शोभा को बाहर से एक झलक देखने से नवों भौमों के झरोखा की शोभा सहित चांदनी में जो गुर्ज के ऊपर किस तरह से गुमट बने हैं, उसमें कलश, ध्वजा, पताकाएं किस तरह से है, ये सारी शोभा वर्णन हुआ। तो फिर जो रंगमहल का चबूतरा है, वहाँ जाने के लिए चांदनी चौक की जमीन से 100 सीढ़ी 20 सादा चढ़कर चबूतरा के किनारे में पहुँचे तो सामने में दो मंदिर का लंबा चौड़ा चौक है, दाएं बाएं दो चबूतरा जो चार मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा है, जिसमें 20 स्तंभ, 22 मेहराब। ये चबूतरा का वर्णन भी प्राणनाथ जी कई बार वर्णन कर चुके हैं, चौपाई के द्वारा हम चिंतन कर चुके हैं। तो इस दरवाजा के सामने के चौक से आगे बढ़ते हुए मुख्य दरवाजा, जिस दरवाजा के वर्णन भी पूर्व चौपाई के द्वारा हुआ, दो कवाड़ रंग दर्पण माहे झलकत सामी बन, नंग बेनी पर देत दिखाई, ये शोभा कही न जाए। तो जो मूल दरवाजा है, दो मंदिर का चौड़ा, दो भोम ऊंचा, ये दरवाजा की शोभा है।
और जिसमें दो किवाड़ लगे हुए हैं। किवाड़ दर्पण रंग का है। सामने का वन यह दर्पण रंग के किवाड़ में झलकता है। एक आपस का नूर जंग करती हुई प्रतीत होता है। इस दरवाजा से जैसे हम अंदर प्रवेश करेंगे तो सामने में 28 स्तंभ का चौक है और गिर्द में चारों तरफ नजर फिरा करके देखें, छः छः हजार मंदिरों की दो हार है, जिसके बीच में दो हार थंब तीन गली है। फिर 28 स्तंभ के चौक के भीतर अथवा दूसरी हार 6000 मंदिर के भीतर दो हार थंब तीन गली को पार कर आगे जाने से चौरस हवेली है। तो यह प्रथम चौरस हवेली ही रसोई का चौक है। ऐसे हवेली पूरा एक हार में देखें तो 231 हवेली है। फिर ऐसे एक हार, दो हार, तीन हार, चार हार, तो चार हार हवेलियों के आने से जिसे एक फिरावा कहते हैं, तो एक फिरावा में कुल हवेली 924 होते हैं। तो उसके बाद फिर गोल हवेली की फिरावा है। इस तरह से क्रमशः चार बार चौरस हवेली की फिरावा, चार बार गोल हवेली की फिरावा, आठ फिरावे हुए। फिर नौवीं फिरावा में पंचमहल है और उससे भी भीतर 28 मंदिर की जगह में बगीचा है और इन सब के मध्य में नौ चौक है। नौ चौक के चारों कोण से चार जल का स्तुन भोम पर भोम होते हुए ऊपर चांदनी तक गए हैं। तो ये समग्र रूप में प्रथम भोम की शोभा है और उसमें से हवेली के अंदर चाहे चौरस हवेली हो, गोल हवेली हो, पंचमहल, फिर मध्य की नौ चौक, इसके अंदर कई मंदिरों की शोभा है। और ये एक भौम की शोभा जैसी है, ऊपरा ऊपर नौ भौम तक ही एक समान शोभा से सुसज्जित है और उसके ऊपर दशमी चांदनी अथवा आकाशी है। तो ये तो है समग्र में नवों भौमों की शोभा। उसके अलावा प्रत्येक भौम की अपनी अपनी विशेषता है। तो विशेषता के हिसाब से हर भौम का अलग अलग वर्णन किया जाता है। तो जैसे प्रथम भौम रसोई का चौक और मूल मिलावा, यह विशेषता है। दूसरी भौम में भूल भुलावनी है। तीसरी भौम में पड़साल है। चौथी भौम में नीरत की हवेली अथवा नीरत की बाखर कहते हैं। पांचवी भौम में शयन कक्ष, श्रीराज जी के रंग परवाली मंदिर। छठी भौम में सुखपाल एवं तखतरवा। सातवीं भौम में दो ताली हिंडोला।
आठवीं भूम में चार ताली हिंडोला, नौवीं भूम में दूरदर्शिका और दसवीं चांदनी। तो इस तरह से रंगमहल के नौ भूम दसवीं चांदनी के अलग अलग विशेषता के हिसाब से जो अलग अलग शोभा है, ये प्रकरण में, ये प्रकरण मतलब ये इकतीसवीं प्रकरण में वो विशेषता के हिसाब से जो भी शोभा है, महामती प्राणनाथ जी उसको वर्णन करने जा रहे हैं। तो प्रारंभ कर रहे हैं मूल दरवाजा से अंदर प्रवेश होते ही सामने में जो 28 स्तंभ का चौक है, उस 28 स्तंभ का चौक से प्रारंभ करके फिर आगे रसोई की हवेली को वर्णन करेंगे। फिर उसके बाद फिर दूसरी भूमि में भूल भुलावनी की शोभा वर्णन करेंगे। यहाँ पर मूल मिलावा का वर्णन ये प्रकरण में शायद नहीं आया है, तो वो अन्य प्रकरण में चिंतन कराया है। तो जो भी चौपाई के माध्यम से चिंतन कराएंगे, हमें उसी हिसाब से चिंतन करते हुए, समझते हुए, उस शोभा को हृदय में धारण करते हुए आगे बढ़ना है। ये तो प्रकरण में आने वाले समग्र एक सार भूमिकात्मक रूप में मैंने कहा। अब बाकी आगे हम चौपाई के द्वारा ही देखेंगे। जैसे पहला चौपाई को तो हम उच्चारण किए, अब उसके अर्थ भाव को देखें। तो कहा बड़ा चौक शोभा लेत है। बड़ा चौक का अर्थ यहाँ 28 स्तंभ का चौक। मूल दरवाजा से अंदर प्रवेश करते ही जो 28 स्तंभ का चौक है, जो ये बहुत बड़ा चौक है। ये 28 स्तंभ का चौक स्तंभों के भीतर के ही चौक अथवा बैठक को देखे तो ये कितने मंदिर के लंबा चौड़ा है? 10 मंदिर का लंबा और 5 मंदिर का चौड़ा है। और बाहर से, बाहर से मतलब परिक्रमा सहित अगर हिसाब करें तो 12 मंदिर का लंबा, 7 मंदिर का चौड़ा, यह 28 स्तंभ का चौक है। तो मूल दरवाजा से अंदर प्रवेश करते ही यह बड़ा चौक है। तो कहा बड़ा चौक शोभा लेते हैं, बड़े दरवाजे अंदर। बड़े दरवाजे मतलब रंगमहल का मुख्य दरवाजा, जो 2 मंदिर का चौड़ा, 2 भूम ऊंचा दरवाजा कहा ना, मुख्य दरवाजा, उस दरवाजा से अंदर यह बड़ा चौक 28 स्तंभ का चौक है। बड़ी बैठक इत गिरोह की। अब रंगमहल से बाहर निकलना हो या बाहर से रंगमहल के अंदर प्रवेश करते समय हो, ये बड़ा चौक में सुंदर बैठक बैठते हैं 28 स्तंभ के चौक में। तो कहा बड़ी बैठक इत, इत मतलब यहाँ 28 स्तंभ के चौक में गिरोह की, परमधाम की जमात ब्रह्म सृष्टि सखियाँ जो राजश्यामा जी के साथ में यहाँ सुंदर बैठक में बैठते हैं। अब चौथे चरण में कहते हैं आगो रसोई के मंदिर। आगो मतलब ये बड़ा चौक, 28 स्तंभ के चौक से आगे भीतर तरफ रसोई का मंदिर मतलब रसोई का चौक है। अब एक नंबर चौपाई ने ही बड़ा दरवाजा से अंदर प्रवेश कराकर 28 स्तंभ का चौक, फिर 28 स्तंभ के चौक में बैठक की शोभा को चिंतन कराते हुए रसोई के चौक तक पहुंचाए। अब दूसरे नंबर चौपाई से रसोई का चौक वर्णन हो रहा है। दस श्याम श्वेत के लगते दस मंदिर सामी हार, इन चौक की रोशनी मावत नहीं झलकार। अब रसोई की हवेली की शोभा तो सबके दिल दिमाग में है, हम ऐसा विश्वास करते हैं। जैसे यह रसोई की हवेली 23 मंदिर का लंबा चौड़ा है, तो कोने का मंदिर और दरवाजा का मंदिर को छोड़ने से एक दिशा में 20 मंदिर का जगह होता है। अन्य हवेली में तो चारों तरफ 20-20 मंदिर ही है, परंतु रसोई की हवेली में कुछ शोभा अलग है। तो समग्र रूप में देखें तो रसोई की हवेली में पूर्व दिशा में मध्य में जो दरवाजा है, दरवाजा से दाएं बाएं पांच पांच मंदिर, 10 मंदिर की जगह में दहलान बना है, जिसके चारों दीवार न होने से वो खुला दहलान है। दहलान से उत्तर दक्षिण दोनों तरफ पांच पांच मंदिर की जगह में मंदिर ही है। इस तरह से पूर्व की तरफ 20 मंदिर में से 10 मंदिर की जगह में दहलान और दाएं बाएं पांच पांच करके 10 मंदिर, तो 10 10 20 हुआ। दक्षिण दिशा के तरफ देखें तो मध्य में जो दरवाज़ा है, दरवाज़ा से पूर्व तरफ का 10 मंदिर की जगह में मंदिर ही है। दरवाज़ा से पश्चिम तरफ 10 मंदिर की जगह में भीतरी दीवाल और संधि का दीवाल, ये तीनों दीवाल हटाने से वहाँ पर भी 10 मंदिर का दहलान बना है। पूर्व में भी 10 मंदिर का दहलान है और दक्षिण में भी 10 मंदिर का दहलान है। ये दोनों दहलान में फर्क क्या है? पूर्व के दहलान में चारों दीवाल नहीं है, पूरा खुला दहलान है। दक्षिण की दहलान में बाहर की तरफ की दीवार ज्यों का त्यों है, संधि और भीतर का यानी कि तीनों तरफ की दीवार नहीं है। तो इस तरह से देखें तो दक्षिण में 10 मंदिर, 10 मंदिर में दहलान, ये हुआ। पश्चिम तरफ 20 मंदिर की जगह में ज्यों का त्यों मंदिर ही है।
और उत्तर दिशा के तरफ हवेली के मध्य के दरवाजा से पूर्व तरफ दस मंदिर की जगह में मंदिर ही है और दरवाजा से पश्चिम तरफ दस मंदिर की जगह में दक्षिण की तरह ही उत्तर में भी भीतरी दीवाल और संधि का दीवाल न होने से दस मंदिर का एक दहलान बना है। इस तरह से देखें तो रसोई की हवेली में कुल कितनी जगह में दहलान हुए? तीन जगह में। तो ये प्रत्येक एक दहलान दस दस मंदिर का है। तो दहलान के कारण रसोई के हवेली में तीस मंदिर कम हुआ है। बाकी संपूर्ण मंदिरों को अगर देखें तो पूर्व में दहलान के दाएं बाएं का पाँच पाँच दस मंदिर, दक्षिण के तरफ का दस मंदिर तो बीस मंदिर हुआ, पश्चिम के तरफ का बीस मंदिर तो चालीस मंदिर हुआ और उत्तर के तरफ दस मंदिर पचास मंदिर हुआ। इस तरह से रसोई के हवेली में कुल पचास मंदिर और दस दस मंदिर के तीन दहलान, तीस मंदिर के जगह में दहलान, ये शोभा है। और मंदिर के हार से बाहर थंब का हार है, एक दिशा में पच्चीस थंब है। मंदिर के हार से भीतर फिर थंब का दूसरी हार है, एक दिशा में उन्नीस थंब है, ऐसे ही चारों तरफ है। फिर उससे एक मंदिर अंदर जाने से कमर भर ऊंचा चबूतरा है। चबूतरा के किनार में चारों तरफ थंब है, एक दिशा में सत्रह थंब है, चारों तरफ उसी हिसाब से है। थंबों के साथ में लगते हुए कठेड़ों की शोभा शोभायमान है। चबूतरा में जाने के लिए चारों दिशा से तीन तीन सीढ़ी लगे हुए हैं। जहाँ पर सीढ़ी लगे हैं वहाँ पर कठेड़ा नहीं है। और चबूतरा के ऊपर सुंदर बैठक है, मध्य में सिंहासन है, ये सारी शोभा है। और ये शोभा के साथ रसोई के हवेली में विशेष शोभा ईशान कोण से पश्चिम तरफ कोने का मंदिर छोड़ करके दूसरा मंदिर श्याम मंदिर है, तीसरा मंदिर सीढ़ी का मंदिर है और चौथा मंदिर श्वेत मंदिर है। तो ये मंदिर की विशेष विशेषता है। रसोई की हवेली में विशेष करके ये श्याम मंदिर और श्वेत मंदिर के ही ज़्यादा चर्चा होती है। और ऊपर जाने आने के लिए सीढ़ी की मंदिर बीच में होने से सीढ़ी की मंदिर की बात भी होगी। तो ये तो समग्र रूप में है, तो इसको प्राणनाथ जी यहाँ सार रूप में कहते हैं।
दस श्याम श्वेत के लगते, तो सीधा श्याम और श्वेत के साथ में लग करके दस मंदिर कहा। तो और दूसरे चरण में खुलासा करते हैं, दस मंदिर सामी हार। तो श्याम और श्वेत मंदिर के साथ में लगते हुए सामने में इस हार में दस मंदिर है। तो कहाँ की बात है ये? रसोई के हवेली के उत्तर दिशा के तरफ के मंदिर, जो ईशान कोण से पश्चिम तरफ अथवा हवेली के मध्य में जो दरवाजा है उससे पूर्व तरफ के बीच में जो दस मंदिर है वो दस मंदिर को बता रहे हैं। तो यहाँ पर श्याम और श्वेत के लगते, उसके साथ में लगते हुए कहा ना, तो श्याम मंदिर और श्वेत मंदिर का लोकेशन तो हम जानते ही हैं, जैसे अभी भी कहा ईशान कोण से पश्चिम तरफ कोने का मंदिर को छोड़ के दूसरा मंदिर श्याम मंदिर, और तीसरे मंदिर सीढ़ी का मंदिर छोड़ करके चौथा मंदिर श्वेत मंदिर। तो श्याम मंदिर में रसोई बनती है और श्वेत मंदिर में धामधनी श्रीराज जी महाराज संध्या के समय में रसोई आरोगते हैं, क्योंकि प्रातःकाल के समय में तो तीसरी भूमि में ही रसोई आरोगते हैं ना। तो इसीलिए ये श्याम और श्वेत मंदिर की विशेष विशेषता होने से उसको बता करके फिर दस मंदिर सामी हार, सामी मतलब उसी के साथ में लगते हुए उसके सामने में हार में दस मंदिर है। फिर कहते हैं इन चौक की रोशनी, यह चौक, अब श्याम मंदिर कहिए, श्वेत मंदिर कहिए, उस हार के दसों मंदिर को कहिए, समग्र में पूरा रसोई के चौक, रसोई के हवेली की रोशनी प्रकाश मावत नहीं झलकार, झझलाकार रूपेण जो प्रकाश है वो मावत नहीं मतलब वहां नहीं समाता है। तीसरे नंबर चौपाई को देखते हैं। कई नकश कई कटाव इन भोम में देखत, दिन पंद्रह खेले वन में पंद्रह आरोग्य इत। देखिए ये मंदिर में अथवा इस हवेली में सब तरह की शोभा को देखें तो कई नक्कस, कई नक्कसकारियां हैं, कई कटाव, कई कटावदार डिजाइन है। इन भोम में देखता, इस भोम में दिखाई देता है। अब इस भोम में कहने से ये कौन सी भोम की बात हो रही है? रंगमहल का प्रथम भोम। तो प्रथम भोम में जहां कहीं भी देखें ऐसी शोभा, मतलब नक्कसकारी, कटाव, ये सारी शोभा है। और उसमें रसोई के हवेली में भी वही शोभा है।
फिर कहते हैं दीन पंद्रह खेले वन में, अष्टप्रहर की लीला प्रसंग जो ये परिक्रमा ग्रंथ में तीसरा प्रकरण में अस्सी नंबर चौपाई से एक सौ अंठावन नंबर चौपाई तक में अष्टप्रहर लीला वर्णन हुई है ना, तो उसमें पांचवीं प्रहर का समय, पांचवीं प्रहर का समय मतलब संध्या छह बजे से नौ बजे तक के समय की ये लीला में क्या वर्णन आया। पंद्रह दिन खेले वन, पंद्रह दिन सुख भवन। तो पंद्रह दिन तो वन में ही खेलते हैं और पंद्रह दिन भवन यानी कि रंग भवन, भवन में लीला होती है। तो जब पंद्रह दिन रंग भवन में लीला होती है तो साढ़े सात बजे तक यह रसोई की हवेली में रसोई लीला, फिर साढ़े सात से नौ बजे तक चौथी भौम में नीरत की हवेली में नीरत लीला। और यही पांचवीं प्रहर का समय अगर शुक्ल पक्ष के समय में हो तो फिर वन में ही लीला होती है, वन फल आरोगने की और नीरत लीला सब। तो ये तो हम अष्टप्रहर के लीला प्रसंग के द्वारा जानते हैं। तो उसी बात को यहाँ प्राणनाथ जी बता रहे हैं, दिन पंद्रह खेले वन में, शुक्ल पक्ष के पंद्रह दिन वन में खेलते हैं। पंद्रह आरोग्य इत, पंद्रह दिन कृष्ण पक्ष के पंद्रह दिन के समय में इत मतलब यहाँ रसोई की हवेली में आकर के रसोई आरोगते हैं। इन चौक में साथ जी बहुत बेर बैठत, आवत जात बन थे बैठत इत अलवत। देखिए इन चौक में, इस चौक रसोई की हवेली में साथ जी सुंदर साथ सखियां बहुत बेर बैठत, बहुत समय तक बैठते हैं। अब रसोई आरोगने के लिए यहाँ पर बैठते हैं तो बहुत देर तक बैठते हैं ना। जैसे कृष्ण पक्ष के समय में छः बजे वन से वापस आए तो एक जुथ सखी तो चांदनी चौक से सीधा रसोई की हवेली में चले जाते हैं रसोई तैयार करने के लिए। फिर कुछ ही समय बाद में धामधनी राजश्यामा जी सखियाँ भी पशु पंखियों के खेल तमाशे देखने के बाद फिर रसोई की हवेली में पहुंच जाते हैं। फिर वहाँ पर रसोई आरोगने की लीला होती है। तो पांचवीं प्रहर का चार घड़ी समय तक यानी कि साढ़े सात बजे तक यहाँ पर बैठक बैठते हैं, रसोई आरोगते हैं। इसलिए कहा इन चौक में साथ जी बहुत बेर बैठत, बहुत समय तक बैठते हैं।
और प्रातः काल के समय के भी अगर बात करें तो रसोई सेवा के लिए जाने वाले सखियां कितने बजे जाते हैं? साढ़े सात बजे। और साढ़े सात से लेकर के बारह बजे तक रसोई लीला पूरी होते समय तो बारह बज जाता है ना। तो ये तो संध्याकालीन समय की बात हो रही है, लेकिन यही रसोई की हवेली में प्रातःकाल के भी अगर समय की बात करें तो ये लंबी समय यहाँ पर बैठक बैठते हैं। बाकी सखियाँ तो प्रातःकाल तो ऊपर राज्य के साथ में रहते हैं, लेकिन जिसकी रसोई की सेवा में वारी है वो तो लंबी समय तक ही रहते हैं। और संध्या के समय भी देखें तो साढ़े सात बजे के समय तक। आवत जात बन थे। अब ये जो साढ़े सात बजे तक की बात की है, ये तो रसोई लीला के प्रसंग में, लेकिन यहाँ प्राणनाथ जी कहते हैं ऐसा नहीं कि सिर्फ रसोई की लीला के समय में ही यहाँ बैठते हैं, वन से आते समय भी रसोई आरोगने के लिए यहाँ पर बैठते हैं, और कभी वन में जाते समय भी, जैसे भोम भोम होते हुए उतरते हुए आना हो तो ये श्याम मंदिर और श्वेत मंदिर के बीच में ही श्रेणी का मंदिर है ना, तो श्रेणी के मंदिर से ही निकल के जाना होगा। तो जाते समय भी ये रसोई की हवेली से ही होके निकलना होगा, तो कभी यहीं पर बैठक बैठते हैं, कभी तो फिर यहाँ से निकल करके अट्ठाईस स्तंभ के चौक में, वो तो पहला नंबर चौपाई में ही कहा ना, ये बड़ा चौक जो शोभा ले रहा है दरवाजा के सामने में, और ये तीसरे चरण में कहा पहला चौपाई का बड़ी बैठक इत गिरोह की, तो अट्ठाईस स्तंभ के चौक में भी गिरोह की समूह आत्माओं के बैठक बैठते हैं। तो वन से आते समय जाते समय चाहे तो रसोई के चौक में, चाहे तो अट्ठाईस स्तंभ के चौक में, बड़ी समय तक देरी तक वहां पर सुंदर बैठक बैठते हैं। आवत जात बन थे बैठत इत अलवत, अलवत मतलब मस्ती के साथ में यहाँ बैठते हैं। तो इस तरह ये अट्ठाईस स्तंभ के चौक सहित रसोई की हवेली के बैठक ये प्रसंग बता रहे हैं। अब पांचवें नंबर चौपाई को देखें। लाड़बाई के जुत्थ की इत बहुत खेल करत, बाहर अंदर चौक में बन मोहलों सुख लेवत। अब लाड़बाई का नाम आया, ये तो हम जानते ही हैं। खेल में आने के दिन रसोई के हवेली में लाड़बाई के जुत्थ की सेवा होने के कारण जहाँ कहीं भी जब रसोई के प्रसंग आता है तो लाड़बाई और उनके जुत्थ का नाम वाणी में उल्लेख हुआ है। तो कहा लाड़बाई के जुत्थ की, लाड़बाई के समूह, एक समूह में कितनी सखी कहा?
तीन सौ सखी। ऐसे कितने समूह, कितने जुत्ता है? चालीस जुत्ता है। तो बारह हजार सखियां चालीस जुत्था में विभाजन हुआ है, वो लीला के लिए, सेवा के लिए। तो लाड़बाई की जुत्थ इता बहुत खेल करत, अब रसोई की सेवा भी हो रही है और साथ में खेल तमाशे, हास विनोद, ये तो चलता ही रहता है। बाहर अंदर चौक में, इस चौक के बाहर हो या अंदर हो, वन महलों सुख लेवत, कभी तो वन में कभी तो महलों में ये लाड़बाई की जुत्थ सुख लेते हैं। तो रसोई की सेवा करने वाले फिर वन में सुख लेने की बात कहाँ से आए, ऐसा लगता होगा ना। तो साग आदि सामग्रियां लेने के लिए तो वन में जाना पड़ता है ना। तो वन में जाते समय वन का सुख लेते हैं, फिर महल में रहते समय महल का सुख लेते हैं, और रसोई के हवेली में रसोई सेवा करते हुए भी वहाँ पर भी कई तरह के खेल करते हैं, सुख लेते हैं। ये है वन महल विलास को सुख गिनती में आवत नाही, ये ना कछु जुआ कहे सके चूबा रहता चित्त माहे। तो लाड़बाई की जुत्थ हो या और भी सखियां, मन चाहे वन में जाकर के, वन में महलों में कई जगह में कई तरह के खेल करते हैं, लीला क्रीड़ा करते हैं। तो कहा वन महल विलास को, कभी तो वन में विलास करते हैं, कभी तो महल मतलब रंग महल में विलास करते हैं। ये सब विलास को, विलास के लिए ही स्थान है, चाहे वन हो चाहे वो महल हो। सुख गिनती में आवत नहीं, वन का सुख महल का सुख जो है वो गिनती में, हिसाब में, शब्द में नहीं आता है। ये ना कछु जुआ कहे सके, ये जो सुख है ना, जब हिसाब में ही नहीं आता है तो इसको जुआ के द्वारा इस सुख को कहा नहीं जा सकता है। चूबा रहत चित्त माहे, जिसने यह सुख को प्राप्त किया है, अनुभव किया है, हृदय के अंदर चुभ जाता है, अंदर से महसूस होता है, परंतु शब्द में जाहिर करके बताना ये संभव नहीं है। तो आत्मा के हृदय के अंदर ये वन का सुख, महल का सुख, धामधनी के साथ में प्राप्त किया हुआ सारा सुख हृदय में चुभ करके रहता है। राज श्यामा जी बैठत बन थे फिरते बखत, इन ठौर आरोग के चौथी भोम निरत। देखिए अष्टप्रहर लीला प्रसंग में जो चिंतन किया वही यहाँ सार रूप में बता रहे हैं। राज श्यामा जी बैठत बन थे फिरती बखत, जब कृष्ण पक्ष के समय में पांचवीं प्रहर का समय में वन से वापस आते हैं ना, तो उस समय में राज श्यामा जी सहित हम सखियां यहाँ बैठत मतलब बैठते हैं। इन ठौर आरोग्य के, इन ठौर मतलब ये रसोई की हवेली में। अब यहाँ तो इन ठौर आरोग्य के इतना ही कहा, जो पहले ही चौपाई आया है, पहले ही चौपाई आया है, श्याम मंदिर रसोई होत जीत, जोड़े श्वेत मंदिर है तीत, बन थे फिरे संझा जब, इन मंदिर आरोग्य तब। तो ये चौपाई के द्वारा भी रसोई होने का स्थान अथवा रसोई के समय, ये सारी बातें खुलासा करके कहा है। श्याम मंदिर में रसोई बनना और साथ में जुड़ करके श्वेत मंदिर का होना, और संध्या के समय में जब वन से वापस आते हैं तो वो श्वेत मंदिर में धामधनी रसोई आरोपते हैं। तो ये वर्णन किया। यहाँ कहा राज श्यामा जी बैठत बन थे फिरती बखत इन ठौर आरोग के, इस ठौर में रसोई की हवेली में रसोई आरोग करके फिर साढ़े सात बजे का समय होने के बाद यहाँ से कहाँ चले जाते हैं? चौथी भोम निरत। चौथी भोम जो निरत की हवेली है, जहाँ पर निरत लीला होती है, वहाँ पर चले जाते हैं। जैसा चौक तले का तैसा ही ऊपर, आगो झरोखे दूजी भोम के, इत चौक बीस मंदर। आठ नंबर चौपाई में देखिए, यहाँ लीला क्रम के हिसाब से तो रसोई आरोगने के बाद चौथी भोम में जाते हैं ये कहा, परंतु अब प्रथम भोम से जाते समय तो पहले तो दूसरी भोम में पहुंचेंगे ना, फिर तीसरी भोम होके चौथी भोम में जाना है। इसीलिए ये प्रथम भोम में रसोई की हवेली, रसोई का चौक वर्णन होने के बाद ये आठवीं नंबर चौपाई में प्राणनाथ जी कहते हैं, जैसा चौक तले का, तले का मतलब प्रथम भोम का, प्रथम भूमि में जैसा चौक है, जैसे हवेली की शोभा वर्णन किया, तैसा ही ऊपर, वैसा ही ऊपर मतलब ऊपर दूसरी भूमि में भी है। इसका अर्थ क्या हुआ? प्रथम भूमि में जैसी शोभा है ऐसे ही शोभा दूसरी भूमि में भी है। तो ये चौरस हवेली की शोभा के हिसाब से ये बता रहे हैं, ठीक है। बाकी प्रथम भूमि में जो रसोई की हवेली के कारण अथवा रसोई लीला होने के कारण, जैसे पहले कहा, तीन दिशा में तीन दहलान है।
ये जो शोभा वर्णन किया है ना, ये अन्य हवेलियों में नहीं है। अन्य हवेलियों में ये दहलान की जगह में भी मंदिर ही है। तो ये समझना चाहिए, यहाँ जैसा यहाँ है वैसा ही ऊपर है कहने से वो चौरस हवेली की बाकी संपूर्ण शोभा के हिसाब से ये समझना चाहिए। बाकी रसोई के हवेली में जो तीन दहलान है वो अन्य हवेली में नहीं है। और श्याम मंदिर, सीढ़ी का मंदिर, श्वेत मंदिर करके जो वर्णन किया उसमें से सीढ़ी का मंदिर तो हर भौम में ही होता है, लेकिन ये श्याम मंदिर और श्वेत मंदिर जो विशेष करके वर्णन किया ये भी प्रथम भौम रसोई के चौक में है। इसके अलावा बाकी संपूर्ण शोभा जैसा चौक तले का, तले का मतलब प्रथम भौम का, तैसा ही ऊपर, वैसा ही ऊपर दूसरी भौम में है। तो एक बार के लिए तो ऊपर दूसरी भौम में कहा, अब इसी को विस्तार करके तैसा ही ऊपर शब्द से वैसा ही ऊपरा ऊपर कहाँ तक, नवों भौमों तक ऐसे ही शोभा सुशोभित है। कहने का अर्थ तेईस मंदिर की लंबाई चौड़ाई में चारों दिशा में बीस बीस मंदिर और चारों दिशा में दरवाजा तो है ही, और कोने का मंदिर है, बाहर थंब का हार होना, भीतर थंब का हार होना, मध्य में चबूतरा होना, चबूतरा के किनारे में थंब होना, फिर मध्य में सिंहासन होना, ज्यों का त्यों सारी शोभा है। सिर्फ चौरस हवेली को ही अगर देखे तो भी बाकी जो भी शोभा है, जैसे बाहर से ही देखे तो छः छः हजार मंदिरों की दो हार, बीच में दो हार थंब तीन गली, फिर भीतर के जो नौ फिराओं की बात किए, अट्ठाईस मंदिर की बगीचा की बात हुई, मध्य में नौ चौक की बात हुई, फिर नौ चौक के चारों कोण में जल स्तून की बात हुई। ये संपूर्ण शोभा जो भी है ना, ये सारे के सारी शोभा जैसा चौक तले भौम का, मतलब प्रथम भौम में ये सारी चौक शोभा जैसा है तैसा ही ऊपर ऊपरा ऊपर नवों भौमों में वैसे ही शोभा है, ऐसा समझना चाहिए। ठीक है, अब यही आठवीं चौपाई के तीसरे नंबर चरण में देखिए ध्यान से, आगो झरोखे दूजी भोम के, देखिए दूजी भोम के, अब प्रथम भोम की शोभा वर्णन हुआ और भीतर की शोभा तो जैसा है वैसा ही ऊपर है कहा। आगो मतलब आगे, सामने, पूर्व दरवाजा के आंस के तरफ, ये बाहर से दिखाई देगा, हाँ? ये झरोखा भीतर की तरफ से इसकी शोभा दिखाई नहीं देगा। झरोखा में आने का मार्ग तो है दूसरी भूम से, भीतर से ही अट्ठाईस स्तंभ के चौक से होकर के आगे आने से दूसरी भूम की झरोखा में आ सकते हैं, परंतु इस शोभा को अगर देखना हो तो या तो प्रथम भूम की मूल दरवाजा के सामने का चौक वहां बैठ करके भी देख सकते हैं, या तो नीचे चांदनी चौक में जा करके देखेंगे तो फिर ये शोभा को बहुत अच्छी तरह से दर्शन कर सकते हैं। तो प्रथम भौम के ऊपर दूसरी भौम में बाहर की तरफ जो झरोखा है, ये शोभा को बता रहे हैं। ये आठवीं नंबर चौपाई के तीसरे चरण में और चौथे चरण में भी, और चौथे चरण में भी वही भाव को जोड़ रहे हैं। तो कहा आगू, आगू मतलब सामने की तरफ दरवाजा के हाथ में झरोखे दूजी भौम के, दूसरी भौम के झरोखा, शब्दार्थ के हिसाब से तो बता दिया। हाँ, अब थोड़ा सा इसमें ध्यान से श्रवण करिए। दूसरी भौम में आगे दरवाजा के हाथ में दो प्रकार का झरोखा है, तीन झरोखा है। ध्यान से सुनिए, हाँ। दो प्रकार के झरोखा है और कुल तीन झरोखा है। अब उसमें से एक प्रकार का झरोखा प्रथम भौम के ये दरवाजा से बाहर एक बार यहां से देखें, जो दो मंदिर का लंबा चौड़ा चौक है ना, ये चौक में खड़ा होते समय जैसे कि कहा दरवाजा दो मंदिर का चौड़ा और दो भौम ऊंचा, ऐसा वर्णन करते हैं। परंतु वो दरवाजा की शोभा दो भौम ऊंचा तक है, लेकिन अंदर प्रवेश करने के लिए अगर खुला दरवाजा देखें तो मूल दरवाजा प्रथम भौम के बराबर में ही खुला दरवाजा है। तो दूसरी भौम के बाहरी तरफ ये दरवाजा के ऊपर दीवार ही आया है। अभी मैं दीवार शब्द प्रयोग कर रहा हूं, मतलब वो दरवाजा का खुला दरवाजा दो भौम ऊंचाई तक ही एकदम खुला ऐसा नहीं है। तो दूसरी भौम में वो दीवार आया है, तो वो दरवाजा के सीधा ऊपर वो दीवार में ही एक झरोखा बना हुआ है। जैसे कि प्रथम भौम में ही परिक्रमा के रोज से चलते समय 6000 मंदिर में से प्रत्येक एक मंदिर के मध्य में एक एक झरोखा है कि नहीं, तो ऐसे ही समझना चाहिए। तो मूल दरवाजा के सीधा ऊपर प्रथम भौम के जो बाहर ये दरवाजा वाला मंदिर के बाहरी दीवार में एक झरोखा बना हुआ है वहां। ये एक झरोखा है एक तरह का। ये झरोखा में बैठ करके, अभी मैं नीचे चौक से बता रहा था, अब चले ऊपर दूसरी भौम के ही 28 स्तंभ के चौक से बाहर तरफ जाने से एक छोटा सा दरवाजा है, वो दरवाजा से झरोखा में निकल सकते हैं। तो ये झरोखा में बैठ करके कहाँ कहाँ की शोभा देख सकते हैं। सीधा नीचे देखे तो दो मंदिर का लंबा चौड़ा चौक दिखाई दे रहा है और उसी के दाएं बाएं चबूतरा भी थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा है। और अभी मैं एक ही झरोखा का वर्णन कर रहा हूँ, फिर सामने में दोनों तरफ झरोखा है वो भी बताता हूँ। वो झरोखा भी ये बीच के झरोखा में बैठे बैठे दिखाई देता है। फिर सामने में चांदनी चौक, हरा लाल वृक्ष और पूर्व की तरफ सातों घाट, जमुना जी, जो भी शोभा है ये झरोखा में बैठे बैठे देख सकते हैं। ये है दरवाजा के सीधा ऊपर आया हुआ, मतलब दो मंदिर के दरवाजा के ये चौड़ाई के मध्य में आया हुआ झरोखा। ठीक, अब बाकी दो झरोखा है, वो दो झरोखा इससे पहले वाला कक्षा में भी थोड़ा सा संकेत किया गया था। जैसे प्रथम भूमि में मध्य का चौक, दरवाजा के सामने का मध्य का चौक है ना, दो मंदिर का लंबा चौड़ा, उसके दाएं बाएं चार मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा चबूतरा आया है। ये चबूतरा में बीस थंब बाईस मेहराब जो वर्णन आया है, उसमें जो थंब बीस थंब लगा है, एक भूम ऊपर जा करके उसके ऊपर छत पटी है ना, तो यहाँ पर क्या हुआ, मध्य के दो मंदिर की चौड़ा चौक है, उसके ऊपर दूसरी भूमि में छत नहीं आता है। क्यों? क्योंकि दरवाजा का जो शोभा दो भूम ऊंचाई के होने से, दो भूम ऊंचाई की शोभा के लिए तो यहाँ छत डालेंगे तो फिर कुछ दिखाई नहीं देगा ना ऊपर की शोभा, तो ऊपर का झरोखा भी नहीं दिखाई देगा। तो इसीलिए सौ सीढ़ी बीस चांदा चढ़ करके सामने में, दरवाजा के सामने में जो चौक है, ये चौक के सीधा ऊपर दूसरी भूमि में छत नहीं है। इसका मतलब ये चौक से सीधा ऊपर देखेंगे तो कितने भूम ऊपर दिखाई देगा, दो भूम ऊपर जो तीसरे भूम की झरोखा है ना, वो झरोखा के नीचे का भाग दिखाई देता है। दूसरी भूमि में ये चौक के ऊपर छत नहीं है, लेकिन चौक के दाएं बाएं जो चबूतरा है, वो चबूतरा के ऊपर दूसरी भूमि में छत आया है। तो नीचे तो चार मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा चबूतरा हुआ, इसी के ऊपर जाकर के बैठक वही है, चार मंदिर का ही लंबा, दो मंदिर का ही चौड़ा, दोनों तरफ, और उसमें भी बीस थंब नीचे प्रथम भूमि के चबूतरा में जिस तरह से आया है, ऊपर भी उसी तरह से दोनों तरफ पांच थंब खुली, पांच थंब अक्षी, पांच थंब खुली, पांच थंब अक्षी होकर के ही आएगा। तो ये जो बैठक है, ये दीवार से दो मंदिर की चौड़ाई आगे निकला है नीचे चबूतरा के ऊपर आने से, तो ये जो दो बैठक है ना, इसको भी झरोखा करके कहा है। तो इस हिसाब से देखेंगे तो झरोखा कितने प्रकार के हुए? दो प्रकार के।
कितने झरोखा? तीन झरोखा। एक झरोखा दरवाजा के सीधा ऊपर दो मंदिर के मध्य में, ये अलग डिजाइन का है, और दो झरोखा चबूतरा के सीधा ऊपर, जो चार मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा। तो ये झरोखा की शोभा है। अब इतना हुआ तो यहाँ चौपाई में भी बताएंगे ही, तो उसको मैं पहले ही बता दूं। ये तो शोभा हुआ प्रथम भौम और दूसरी भौम, मतलब दरवाजा के हाथ में प्रथम भौम और दूसरी भौम का भौम की शोभा समझ में आया। दरवाजा के हाथ दो दस मंदिर का है ना, फिर से एक बार देखिए, प्रथम भौम में देखेंगे तो ये दस मंदिर में क्या है, बीच में दो मंदिर में चौक, दाएं बाएं चार चार मंदिर में चबूतरा, दस मंदिर हुआ। और चौड़ाई तो चबूतरा में भी चौक में भी दो दो मंदिर ही है। अब दूसरी भौम में चलिए, दूसरी भौम में ये दस मंदिर के हाथ में क्या हुआ, बीच में दो मंदिर के जगह में खाली है, यहाँ पर छत नहीं आया है, हम्म, और दाएं बाएं चार चार मंदिर की जगह में एक एक दो झरोखा आया है। तो चार चार मंदिर आठ और बीच का खाली जगह दो मंदिर का, तो दस मंदिर हुआ, तो ये भी हुआ। अब यहां से चलते हैं तीसरी भौम में। तो तीसरी भौम में क्या हुआ, तीसरी भौम की विशेषता, तो ये तो पहले ही अध्ययन किए हैं। तो तीसरी भौम की विशेषता जो पड़साल करके वर्णन किया, तो पड़साल का वर्णन करते समय ये जो झरोखा है ना, अंदर से देखे तो चबूतरा, दहलान, झरोखा, ये तो तीसरी भौम का प्रसंग वर्णन होगा ही, लेकिन मैं बाहर से ही एक शोभा बता रहा हूं इसीलिए। तो ये झरोखा है, तो तीसरी भौम में जाने के बाद पूरा प्रथम भौम के चौक और चबूतरा सहित दूसरी भौम के ये जहां पर खाली जगह था और दाएं बाएं दो झरोखा आया था ना, ये तीनों चौक, तीनों चौक मतलब दोनों तरफ की झरोखा और मध्य का चौक, अथवा प्रथम भौम से कहे तो दोनों चबूतरा और मध्य का चौक, सबको पूरा ऊपर से छत डाल करके दस मंदिर का लंबा और जो दो मंदिर का चौड़ा था, एक ही झरोखा आया है। इसको भी झरोखा ही शब्द से वर्णन किया है, है ना, एक ही झरोखा आया है। लेकिन ये झरोखा तीसरे भौम की जमीन से तीन सीढ़ी ऊपर आया है। समझ में आया? तो दरवाजा के आस में क्या हुआ, प्रथम भौम में देखेंगे तो इसमें तीन खंड है। तीन खंड क्या क्या, मध्य में चौक, दाएं बाएं एक एक चबूतरा। दूसरे भौम में भी देखेंगे तो इसमें तीन खंड है, मध्य में तो बिल्कुल खाली जगह है, प्रथम भौम का ही चौक सीधा दिखाई देता है, दाएं बाएं एक एक झरोखा, तो ये भी तीन हिस्सा हुआ ना। लेकिन तीसरी भौम में जाने के बाद तीसरे भौम की जमीन से तीन सीढ़ी ऊंचा एक की झरोखा आया है जो दस मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा है। ये दरवाजा के हाथ में बाहर से देखने से प्रथम भोम, दूसरी भोम, तीसरी भोम की ऐसी शोभा दिखाई देता है। समझ में आई बात? अब उसके बाद चौथी भोम, पांचवी भोम, ये सब में तो आ, वही तीसरी भोम की तरह ही दस मंदिर का ही झरोखा का शोभा बनेगा, लेकिन फर्क तीसरी भोम में, तीसरी भोम की जमीन से तीन सीढ़ी ऊपर गया है। चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, इन सारे ऊपरों के भोम में अपनी अपनी भोम के ही बराबर में दस मंदिर का झरोखा होगा और ये लंबाई दो मंदिर का चौड़ाई होगा, और बाकी तीसरे भोम में मध्य में चार मंदिर का दहलान आया है, है ना, ये भी देखना होगा, दहलान आया है। बाकी ऊपर के अन्य भोम में ये दहलान नहीं होगा, तो क्या होगा, मध्य में प्रथम भोम की तरह ही दो मंदिर का दरवाजा का ही जगह रहेगा और दाएं बाएं चार चार मंदिर ही रहेगा। दहलान न आने से तो चार चार ही मंदिर होगा ना, तीसरी भूमि में दहलान के कारण दाएं बाएं तीन तीन मंदिर हुआ था। तो ये क्रम चौथी भूमि से लेकर के ऊपर ऊपर आठों भूमि तक होगा और नौवीं भूमि में मंदिर की जगह में शोभा अलग है, बाकी बाहर झरोखा की तरफ ये दरवाजा के आस में देखने से तो चौथी भूमि से लेकर के ऊपर नौ भूमि तक अथवा दसवीं चांदनी तक एक ही शोभा है। तो समग्र में ये झरोखा ये शोभा वर्णन है, ठीक है। तो इसका मतलब फिर से एक बार बताइए, रंगमहल के प्रथम भूम दरवाजा के सामने के चौक में खड़ा होते समय सीधा ऊपर कहाँ क्या दिखाई देता है? तीसरे भूम के झरोखा का वो नीचे का किनारा वो दिखाई देता है। वो झरोखा का लंबाई चौड़ाई कितना है? दस मंदिर का लंबा और दो मंदिर का चौड़ा, ये है। ये तो ठीक है, लेकिन और सूक्ष्म हिसाब से बताइए, प्रथम भूमि के चौक से ये झरोखा तक में कितना ऊंचाई है हिसाब? हम्म, प्रथम भूमि के ये दरवाजा के सामने के चौक से वो तीसरी भूमि की जो झरोखा दिखाई दे रहा है ना, कितनी ऊंचाई में है ये? दो भूम तीन सीढ़ी ऊंचा है, क्योंकि प्रथम भूमि का ऊंचाई एक भूम, दूसरी भूमि की ऊंचाई दो भूम, और दूसरी भूमि का छत ही तीसरे भूमि का जमीन है। यहाँ तक तो दो भूम तो हुआ, लेकिन तीसरे भूमि की जमीन से ये झरोखा और तीन सीढ़ी ऊपर गया है कि नहीं? इसलिए प्रथम भूमि के चौक में बैठ करके सीधा देखते समय ये तीसरे भूमि की जो झरोखा है दो भूम तीन सीढ़ी ऊपर दिखाई देता है, इसीलिए कि दूसरी भूमि में ये चौक के ऊपर छत नहीं आया है, दीवार में झरोखा आया है और दाएं बाएं का झरोखा देखना है। ठीक, तो ये एक विजन बताया गया। बाकी अब चौपाई के द्वारा देखना होगा। तो हम चौपाई नंबर आठ को देख रहे थे। पहला चरण और दूसरा चरण तो हो गया था, तीसरा चरण का भी शब्दार्थ भाव तो बता दिया था, फिर भी पूरा चौपाई देखे एक बार। जैसा चौक तले का तैसा ही ऊपर, ये कह करके तो भीतर की शोभा बताए। हाँ, अब तीसरे चरण में आगो झरोखे दूजी भोम के, दूसरी भोम के आगे बाहर तरफ झरोखा, तो कितने झरोखा कहा? तीन झरोखा। कितने प्रकार के हैं झरोखा? दो प्रकार के हैं। तो ये झरोखा के लिए कहा आगो झरोखे दूजी भोम के इत चौक बीस मंदिर। ये पूरा एरिया देखेंगे तो कितने मंदिर की जगह है वो, जहां पर झरोखा बना है, चौक बना है ना दूसरी भोम में, वो कितने मंदिर की जगह होगा? बीस मंदिर का है। कैसे बीस मंदिर का? दस मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा है ना। अब उसमें से एक झरोखा चार मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा, तो कितना हुआ? आठ मंदिर का हुआ कि नहीं एक ही झरोखा। और दूसरा झरोखा भी चार मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा, तो आठ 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 सोलह हुआ। और बीच में भले ही वहां पर छत नहीं आया है, लेकिन वहीं से अगर नीचे देखें या सामने की भाग देखें तो वो कितना हिस्सा है खुला जगह? दो मंदिर का लंबा चौड़ा है, तो दो मंदिर का लंबा चौड़ा मतलब चार मंदिर का जगह हुआ कि नहीं वो? तो इस तरह से देखें तो पूरा वो बीस मंदिर की जगह है, मतलब दरवाजा का हाँस। तो ऐसा। तो नीचे प्रथम भौम में भी देखें वो भी बीस मंदिर का जगह है, दूसरी भौम में भी देखें वो बीस मंदिर का ही होगा, तीसरी भौम में जाने पर भी दस मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा झरोखा, मतलब कितनी मंदिर की जगह है वो? बीस मंदिर का। ये इसीलिए कहा इत चौक बीस मंदिर, बीस मंदिर का चौक यहाँ पर बना है। ऐसा नौ नंबर चौपाई को देखें। इसी भांत भोम तीसरी ऊपर चढ़ती चढ़ती जे खूबी लेत अति अधिक चौक ऊपर चौक ये। लो देखिए, दूसरी भोम के झरोखा के साथ में तीसरी भोम सहित ऊपर ऊपर सारा चौपाई में आ रहा था, इसीलिए मैंने दूसरी भोम के ही प्रसंग में ये सारा एक झलक वर्णन किया था। देखिए तो इसी भांत भोम तीसरी, इसी तरह से तीसरी भोम में भी क्या आगे झरोखा है, लेकिन दूसरी भोम की झरोखा और तीसरी भोम की झरोखा में क्या फर्क है? दूसरी भोम में तीन हिस्सा होकर के तीन झरोखा आया है, तीसरी भोम में सबके ऊपर एक ही झरोखा होने से दस मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा एक ही झरोखा आया है। मतलब दरवाजा के हाथ जो दस मंदिर का है उसमें झरोखा ज्यों का त्यों है। तो इसी भांत भौम तीसरी, तीसरी भौम की झरोखा देख लिए। अब ऊपर चढ़ती चढ़ती जे, ये दूसरे चरण के द्वारा ऊपर, ऊपर कहाँ ऊपर, तीसरी भौम से ऊपर चढ़ती चढ़ती चौथी भौम, पांचवीं भौम, छठी भौम, सातवीं भौम, आठवीं भौम, नौवीं भौम, दसवीं चांदनी तक सारा दरवाजे के हाथ में देखने से ज्यों का त्यों झरोखा तीसरी भौम की तरह ही दिखाई देता है। दस मंदिर का लंबा, दो मंदिर का चौड़ा, लेकिन फर्क बताया तीसरी भौम में तीन सीढ़ी ऊपर गया है, अन्य भौम में भौम की जमीन के बराबर में रहेगा, बाकी झरोखा ज्यों का त्यों है, कोई फर्क नहीं है। हम्म, इसीलिए यहाँ ऊपर चढ़ती चढ़ती जी शब्द कहा ना, तो इससे तीसरी भौम सहित चौथी भौम से ऊपर दसवीं चांदनी तक की शोभा झरोखा को देखना होगा। ठीक है, आगे देखिए, खूबी लेता अति अधिक, ये अत्यंत खूबी शोभा लिए हुए हैं। चौक ऊपर चौक ए, चौक के ऊपर चौक, मतलब चौक के ऊपर चौक, झरोखा के ऊपर झरोखा, ये सारी शोभा लिए हुए हैं। भीतर भी देखेंगे तो चौक के ऊपर चौक, हवेली के ऊपर हवेली, बाहर देखिए झरोखा के ऊपर झरोखा, भीतर मंदिर के ऊपर भोम भोम में वही मंदिर, चौरस हवेली के ऊपर चौरस हवेली, गोल हवेली के ऊपर गोल हवेली, पंचमहल के ऊपर पंचमहल, नौ चौक के ऊपर नौ चौक, सारी चौक ऊपर ऊपर ज्यों का त्यों है कि नहीं। तो ये सारा चौक ऊपर चौक ये, चाहे बाहर देखिए चाहे भीतर देखिए। नवों भोमा इन विध की, आगों ऊपरा ऊपर बड़े द्वार, आगे चौक सबन के सबों फिरते थंब हार। तो ये देखिए नौ भौम इन विध के, जैसे झरोखा का वर्णन किया, चौक का वर्णन किया, तो ये दूसरी भौम तीसरी भौम में ही नहीं, नौ भौम इन विध के इसी तरह का है। आगों ऊपरा ऊपर बड़े द्वार, और झरोखा का तो वर्णन किया, फिर दरवाजा कैसा होगा ये संशय न रहे, इसलिए प्राणनाथ जी स्वयं बता रहे हैं दरवाजा भी ऊपर ऊपर ज्यों का त्यों है। खाली प्रथम भौम के दरवाजा के ऊपर दूसरी भौम की जगह में बृहद दरवाजा नहीं है, वहां पर छोटा झरोखा है, है ना, झरोखा है। बाकी तीसरी भौम की जगह में दरवाजा के दो मंदिर तो ज्यों का त्यों है ही, दाएं बाएं एक एक मंदिर की जगह में दहलान आने से दरवाजा सहित दाएं बाएं का एक एक मंदिर मिला के चार मंदिर में दहलान हुआ। बाकी ऊपर चौथी भौम से ऊपर ऊपर सब में दो मंदिर के दरवाजा ज्यों का त्यों प्रथम भौम की तरह ही है, और दाएं बाएं दरवाजा के हाथ में चार चार मंदिर प्रथम भौम की तरह ही ज्यों का त्यों है।
और बाहर की जो झरोखा, ये सब एक समान है। इसलिए यहाँ कहा नवों भौम इन विध की आगों ऊपरा ऊपर बड़े द्वार। जिस तरह से झरोखा एक समान है, बड़े दरवाजा भी ऊपर ऊपर एक समान है। आगे चौक सबन के, सबके आगे चौक, आगे क्या दरवाजा के भीतर आगे अट्ठाईस स्तंभ का चौक मानिए। हम्म, आगे चौक मतलब शुरू ही कहाँ से किया था, यहाँ बड़ा चौक से शुरू किए थे ना, तो ऐसे ही मूल दरवाजा के ऊपर दरवाजा, तो प्रत्येक भूमि में दरवाजा के अंदर चौक, अट्ठाईस स्तंभ का चौक। और अट्ठाईस स्तंभ के चौक में साथ में जैसे बार बार कह रहे हैं हम, संपूर्ण शोभा, छः छः हजार मंदिरों के हार, हवेलियों के फिरावे, सब एक समान समझना चाहिए। तो ये आगे चौक सबन के सब भौमों में आगे चौक है। सबों फिरते थंब हार, सबों मतलब सब भौमों में फिरते फिरते थंब हार, थंबों के हार है। और थंब के हार फिरे हैं मतलब कहाँ थंब का हार फिरे है तो छः छः हजार मंदिर का हार भी फिरे हैं, तो बीच में दो हार थंब तीन गली, फिर दूसरी हार मंदिर से भी भीतर थंबों के हार, भीतर हवेलियों के बीच बीच में भी थंबों के हार। तो इसीलिए तो कहा एक भौम की शोभा जैसे है ऊपर ऊपर नौों भौमों में वैसा ही है। कहने की भाषा यहाँ से ऐसे ही शब्दों के द्वारा आया है। अब फिर आगे कहते हैं ग्यारह नंबर चौपाई में देखिए, और विध केती कहूँ भोम भोम ठौर अनेक, ये कोट जुआ ना कहे सके तो कहा कहे रसना एक। और विध केती कहूँ, अब अन्य शोभा रंगमहल के प्रथम भोम का हो या ऊपर ऊपर नौ भोम दशमी चांदनी तक हो, अन्य जो शोभा है उसको मैं कहाँ तक वर्णन करूं। और विध केती कहूँ, विध मतलब प्रकार, अन्य शोभा कहाँ तक वर्णन करूं। भोम भोम ठौर अनेक, एक एक भोम के अंदर अनेकों ठौर है, अनेकों शोभा है, वो मैं कहाँ तक वर्णन करूं। एक कोट जुआ ना कहे सके, ये जो संपूर्ण शोभा है ना, उसमें से एक हिस्सा भी अगर वर्णन करने के लिए करोड़ों जुआ को एक साथ में एकत्रित करके वहां की संपूर्ण शोभा में से एक हिस्सा, यहाँ कोट शब्द से दोनों भाव में समझना चाहिए। हाँ, कोट में एक तो एक जुआ नहीं, करोड़ों जुआ, कोट शब्द का अर्थ करोड़ों, करोड़ों जुआ, ठीक है। और दूसरा कोट शब्द से क्या समझना चाहिए? यहाँ जितनी शोभा है, यहाँ मतलब कहाँ? यहाँ प्रत्येक भौम भौम में जितनी शोभा है, इन शोभाओं के करोड़ों हिस्सा में से एक हिस्सा को लेकर के, तो कोट शब्द हुआ। यहाँ की जितनी भी शोभा है, इन शोभाओं के करोड़ों हिस्सा में से एक हिस्सा को लिया और उसको करोड़ों जुआ एक साथ में करके वर्णन करने के लिए अगर चाहो तो भी एक हिस्सा का भी पारवार नहीं होगा। तो फिर करोड़ों हिस्सा में से एक हिस्सा का भी करोड़ों जुआ मिल करके वर्णन नहीं कर सकते, तो फिर वो सारी शोभा एक जुआ से कैसे वर्णन करे? समझ में आया? वहां की शोभा के करोड़ों हिस्सा में से एक हिस्सा को करोड़ों जुआ एकत्रित करके वर्णन करना चाहे तो भी वर्णन करना संभव नहीं है। तो वो करोड़ों गुना ज्यादा शोभा को एक जुआ से कैसे वर्णन कर पाऊंगा? इसीलिए कहा एक कोट जुआ ना कहे सके तो कहा कहे रसना एक। करोड़ों जुआ से जब वर्णन नहीं हो सकता है तो रसना एक, एक रसना, एक जीवा से मैं उस शोभा को किस तरह से वर्णन करूं? ठीक है। तो इस तरह ये प्रथम भौम की शोभा सहित दसों भौम तक की एक झलक शोभा को चिंतन कराए। अब बारह नंबर चौपाई से प्रथम भौम से दूसरी भौम में ले जा रहे हैं। तो दूसरी भौम में जाने के लिए कहाँ से जाना होगा? सीढ़ी के मंदिर से जाना होगा। तो सीढ़ी का मंदिर कहाँ है? रसोई की हवेली में ईशान कोण से पश्चिम तरफ श्याम मंदिर, उसके बाद सीढ़ी का मंदिर, उसके बाद श्वेत मंदिर। हम्म, तो सीढ़ी के मंदिर से प्रथम भौम से ऊपर दूसरी भौम में जा सकते हैं। तो उसके लिए अब चौपाई आया, देखिए दूसरी भौम में ले जा करके छोड़ देते हैं आपको। श्याम श्वेत के बीच में सीढ़ियां सुंदर शोभित, बहुत साथ इत आए के चढ़ उतर करत। अच्छा ये चौपाई यहाँ है, बोलिए अब। हम्म, चौपाई तो कई बार पढ़े हैं, सुने हैं ना, तो यहाँ है। तो अर्थ तो समझ में आ ही गया। रसोई के हवेली में जहाँ उत्तर दिशा के तरफ ईशान कोण से पश्चिम तरफ में श्याम श्वेत दो मंदिर के बीच में, बीच में सुंदर सीढ़ियां शोभित, मतलब सुंदर सीढ़ी का मंदिर सुशोभित है। परम धाम में सीढ़ी भी मंदिर के अंदर ही होता है। हाँ हाँ, मंदिर के अंदर ही सीढ़ी होता है, तो सीढ़ी का मंदिर जैसे बोलते हैं, व्यवस्थित है सब।
सीढ़ियाँ सुंदर शोभित। अब ये सीढ़ी के मंदिर में क्या लीला होती है? बहुत साथ इता आए के, बहुत साथ मतलब कितने? कितने? बारह हजार सखियां, और राजश्यामा जी तो है ही, तो इसलिए बहुत साथ इता आए के ये सीढ़ी के मंदिर में आकर के, अथवा रसोई के चौक से सीढ़ी का मंदिर ही है, यहाँ आकर के चढ़ चढ़ ही करता या उतर भी करता? सीढ़ी चढ़ने के लिए होता है या उतरने के लिए होता है? चढ़ने के लिए भी होता है, उतरने के लिए भी होता है, इसलिए चढ़ उतर करत। तो ये सीढ़ी के मंदिर की विशेषता है। तो सीढ़ी तो चढ़ उतर करत, लेकिन अभी हमें क्या करना है? चढ़ना है या उतरना है? चढ़ना है, तो चढ़ो फिर। तो प्रथम भौम से दूसरी भौम में पहुंच गए। अब दूसरी भौम में पहुंचने के बाद दूसरी भौम की विशेषता क्या है? भुलभुलौनी है। तो भुलभुलौनी की शोभा, खड़ोकली की शोभा, ये सब वर्णन करेंगे। तो सीढ़ी का मंदिर बता दिया, दूसरी भौम में पहुंच गए, अपने मर्जी से घूमते रहिए। फिर दूसरी भौम में भुलभुलौनी खड़ोकली की शोभा दूसरी बैठक में चिंतन करेंगे। अभी का समय पूरा हुआ, यहीं पर विश्राम करते हैं। श्याम सेत के बीच में सीढ़ियाँ सुंदर शोभित, बहुत साथ इत आए के चढ़ उतर करत, चढ़ उतर करत। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की प्रणाम।